ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है मकर राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 अक्टूबर से 17 अक्टूबर याने किन 7 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में कि ये 7 दिन आपकी राशी वालों के लिए कैसे रहने वाले हैं ग्रहनक्षत्रों के साब से इन 7 दिनों का समय आपके लिए किस प्रकार घटित होने वाला है 77 ग्रहनक्षत्रों के साब से आपको 11 अक्टूबर से 17 अक्टूबर याने किन 7 दिनों में किनकिन चीजों से फायदा होगा किनकिन चीजों से आपको सावधन रहना होगा 77 ग्रहनक्षत्रों के साब से इन 7 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून और शटीक जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो महत्पपून है शुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहला आपकी राशी वालों के लिए 11 अक्टूबर से 17 अक्टूबर यानि किन 7 दिनों का यह बहत पपोने समय। पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है। पुरानी गलतियों से सीख कर आप और अधिक बहतरीन नीतियों पर विचार विमर्श करेंगे। जरुतमंद की मदद करने से आपको आत्मिक खुसी भी प्राप्त होगी। किसी सुबचिंतक का आशिरवाद वे सुबकामनाएं आपके लिए वर्दान साबित होंगी। दोस्तों साथे साथ यह समय आप किसी रुक हुए काम को उन रूप से संपन करने में सफल रहेंगे। बहतर करने के लिए आप कुछ शकार अत्मक बदलाव लाने पर विचार करेंगे। आपके विनर्म श्रभाव की वज़े से समाज वे संबंदियों में उच्छित इस्तान बना रहेगा। आपकी योगता वे छमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रती विशेश सम्मान रहेगा। किसी जरुतमंद मित्र की मदद करने से आत्मिक शांती आपको प्राप्त होगी। कुछ समय परिवार के साथ हास परियास तथा मनोरण्यन संबंदी कारों में व्यतीत होगा। दोस्तों साथ साथ यह समय दोड़ धूप की अधिक्ता तो रहेगी। परन्तु घरों की सफलता आपकी ठकान को दूर भी कर देगी। समय की चाल अब आपके पक्ष में हैं अनुबवी लोगों का आपको साथ मिलेगा। साथ साथ कभी कभी किसी काम में मनो अनुकूल पलणाम ना मिलने से आपको ऐस हैजता महसूस होगी। परन्तु जल्द ही समाधान भी प्राप्त होगा। व्यर्थ के कामों में आप समय नष्ट ना करें तता खर्चे भी बजट के अनुसारी करें तो अच्छा रहेगा। आर्थिक मामलों में काफी सूज बूज कर वैसोच विचार विमर्स करके आप निर्ण एलें। किसी प्रकार का विश्वास गहत या धोका हो सकता है अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सरवाजनिक आप ना करें तथा अपनी महत्पपूर्ण वस्तूओं को बहुत अधिक समाल कर रखें किसी नजदी की व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर वाद विवाद उत् सकता है शांति पून ढंग से आप मामला सुल जाएं अपनी गतिविदियों तथा योजनाओं के बारे में किसी से आप चर्चा ना करें उन्हें गुप्त रखें दोस्तों साति सात वाहन या कोई भी मसीनरी संबंदी उपकरन बहुत ध्यान पूर्वक इस्तमाल करें किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई एप्रिये या एशुब समचार आपको मिल सकता है खर्चों की अधिक्ता पर अंकुस लगा कर रखना आवश्चक हैं साति सात अपने रिष्टेदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका है इसलिए क्रोधी स्वबाब पर आप नियन भी प्रकार का फाइदा ना होने की इस्तिती लग रही है शंतान की परेशानियों में आपका शयोग सर्वोत्तम रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती-पतनी के बीच आपसी समंजस मधुर रहेगा पुराने मित्र से मुलाकात प्रसन न अधिक वेश्टता के बावजूद भी घर परिवार पर शमय देना परिवारिक संबंदों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरण खुशनुमा बना रहेगा शाति-सात जीवन साती का सयोग परिवार के वातावरण को शांती-पूर्ण तथा अनुसासित ब बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तों बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय आप अपने करेच्छित्र में अपनी गति विदियो में और अधिक सुधार लाने का प्रत्न करेंगे परंतु डील करते स समय बहुत अधिक चोकन्ना रहने की आपको आवश्य हकता है थोड़ी सी असावधानी या फिर गलती का बड़ा खाम्याजा आपको भुगतना भी पड़ सकता है नोकरी में कोई तरक्की मिलनी की भी उम्मीद है किसी उच्च वेवरिष्ट अधिकारी के सयोग से राजिकि पूर्ण होंगे कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है वैविशाय में बहुत अधिक कार्रे तथा किसी नई जिम्मेदारी की अधिक्ता रहेगी घर परिवार की उल्यानों से ध्यान हटा कर अपने वैविशाय नोकरी पर आप साथ साथ वैवसाय संबंदी नई नई बातों की जानकरी आपको प्राप्त होगी इससे आत्म विश्वास बढ़ेगा ओफिस के काम से किसी टूर पर भी आपको जाना पड़ सकता है साथ ही बॉनस या तरक्की के भी योग बने हुए हैं अपने संपर्क सूत्रों के दाइर को और अधिक विश्वित्रित करना आपके लिए फायदेवंद साबित होगा साथ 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 ऑफिस में कोई ऐसी गलती या आप से चूक हो सकती है जिससे आपको अधिकारियों की डाट का भी सामना करना पड़ सकता है इसलिए थोड़ा साफधान रहें साथ साथ कारे छेत् परमत वे रंग रोगन संबंदिक कार्यों की भी योज ना बनेगी युवा वर्ग को अपने केरियर संबंदी कोई महत्पपोन सूच ना मिल सकती है जिससे उनको बहुती खुसी प्राप्त होगी कमीशन संबंदित व्यवसाय में भी आपको सफलता प्राप्त होगी नौकर प्रेशर तथा डाइबेटेज की परिशानी से संबंदित लोग अपना ध्यान अवश्य रखें तनाव को अपने उपर हावी ना होने दें मौसमी बुखार भी रह सकता है अपनी दिंचरिया को आप शेय मित रखें बदलते मौसम के नकारात्मक प्रभाब काशर आपके स् प्रभी पढ़ सकता है इसलिए आप आयरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें संतुलित आहार लें और शादिसात योग और प्रणयाम का शहारा लें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा